नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कोसी उलेक्ट्रोनिक्स में दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं मल्टी लेंग्विज एच्डी कंट्रोलर के बारे में इससे पहले की बहुत सारे वीडियो में आपने हमारा मल्टी लेंग्विज कंट्रोलर देखा होगा जो की SD card based था और सबसे पहले जो इनी से लिए स्टेच में जो हमने launch किया था वो Bluetooth best था तो बहुत सारे Bluetooth में problem होते थे कि ज्यादा देर तक का connectivity रेंज नहीं होता था कभी-कभी Bluetooth connect भी नहीं हो पाते थे तो इन सबको सारी चीजों को दूर कर दिया गया है सारे परिशानियों को हटा करके एक नया multi language controller बनाया गया है जिसमें कि आपको design जो देखने के लिए मिलेगा वो HD type के design देखने के लिए मिलेंगे और इसका जो है mobile app है और उससे जो है आप easily way में mobile app से text upload कर सकते हैं इसी भी language में ठीक है और साथ में ही इसमें आप s connection, z connection ये भी आप अपनी mobile app से set कर सकते हैं और बहुत सारे लोग हमारे क्या करते हैं कि किसी का data top left से start होता है किसी का top right side से होता है तो कई बार क्या होता है कि हम जो controller बनाते थे top right, left वाले बनाते थे और लोगों का connection top right से होता था तो उनका text जो है उल्टा चलता था लेकिन अभी के जो controller है इसमें सारा चीज अपडेट किया गया है आप mobile app के help से ही top left, top right भी select कर सकते हैं S connection, Z connection भी select कर सकते हैं तो यह काफी easy होने वाला है और जो भी लोग wifi यूज कर रहे हैं थोरण wifi बनाना चाहते हैं तो वो आराम से यह controller लेकर के अपने light को automatic कर सकते हैं और यह controller जो है कुछ इस type का दिखता है और इसमें जो है different variant आपको मिल जाएंगे अब जो है आप 10,2,6 में भी हिंदी में text चला सकते हैं और 10 वाले, 12 वाले, 16 वाले, up to 2000 LED तक में आपको यह controller देखने को मिल जाएंगे तो मैं अभी इससे चालू करके और इसमें power डालके आपको दिखा रहा हूँ जैसा कि आप देख पाने है कि मैंने यहाँ पे light डाला और यहाँ पे आपका text चलना चालू हो गया है तो अब भी जो है हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि इसमें text कैसे upload करते हैं और इसमें क्या है कि आपका design और पहले से डाला हुआ है तो आपको जो है बस mobile app के help से text डालने होंगे और यह HD type का controller है इसमें जो designs होंगे वो HD वाले होंगे आप जैसा HD card में चलाते हैं जैसा HD card में design चलते हैं वैसे ही effect आपको देखने के मिलेंगे जो कि कापी premium और high quality के effect मिलने वाले हैं तो और text भी जो है आपको अलग-अलग color में चलेंगे जैसे कि अभी white color में चल रहा था इसके बाद आपको green, red, blue, automatic जो है next term में आपके वो change होना चालू करेंगे ठीक है तो अभी देख पारें कि आप यह circle वाला effects है इसके बाद जो है 4-5 effects, 4 effects और चलेंगे फिर उसके बाद जो है आपका text repetition होना चालू होगा तो अब जो है हम लोग इसके mobile से कैसे text upload करना है तो वो देखेंगे तो दोस्तो mobile से text upload करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करने होंगे एक mobile app download करने होंगे तो आपको क्या करना है जाना है कोसी electronic सर्च करने है Google में और वहाँ पे जाना है आपको software वाले section में software वाले section में जाकर के आपको जो है यहाँ पे scroll down करेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग variant है जैसे यह लिख रहा है कि pixel LED Windows software इसके नीचे जाएंगे तो आपको pixel controller mobile application मिलेगा यहाँ पे जाके आप Wi-Fi multi language app पे क्लिक करेंगे और जो भी आपको जो भी आप email ID से download करना चाहते है उस email पे click करके आप download करेंगे ठीक है तो यह mobile app कुछ इस type का आता है ठीक है तो यहाँ पे देखिए आपको जो है सबसे पहले क्या करने होंगे अपना mobile card जो है data बंद करना होगा तो मेरा already बंद है और अपने Wi-Fi को on करने होगे तो मैं अपने Wi-Fi को on कर देता हूँ और Wi-Fi को on करने के बाद जो है आप आपको क्या करना है pixel Wi-Fi वाली network से connect होने है इसका by default password है 12341234 या password हो सकता है 1 से लेके 8 तक तो आपके controller के उपर password लिखा रहेगा तो मैं यहाँ पे देखिए pixel Wi-Fi network से connect हो गया हूँ लिख रहा है obtaining IP address मतलब अभी connect नहीं हुआ है connect होड़ा है अगर एक बार में connect नहीं होता है उसके बाद mobile app पे जाएंगे तो यह app खुलेगा तो आपको इस वाले connect वाले बटन पे क्लिक करना है जैसे connect वाले बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए आपका इधर green color में लिखा हुआ है connected और यहाँ पे आप देखिए चार बटन दिये हुए हैं और जो भी आप select करते हैं यहाँ पे display होता है अभी मैंने Z किया तो Z हो गया S किया तो S की हो गया ठीक है टॉप left, टॉप right सारा चीज यहाँ पे है speed high और low ठीक है text bold और यह अभी देखिए आप text कुछ इस type के चल रहे हैं अभी जो है मैं bold नहीं कर रहा हूँ और फिर text send करके देखता हूँ जैसे हिंदी में type करने के लिए आपको क्या करने होगे अपने Google में keyword डाउनलोड करने होगे जैसे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हिंदी English keyword है हमारे पास ऐसे ही आप कोई भी keyword डाल सकते हैं ठीक है तो अभी मैं हिंदी में type करता हूँ आपका स्वागत है ठीक है और मैंने bold हटा दिया है तो यहाँ पे देखिए जो भी हमारे text आएगा वो normal letter में आएगा यह bold नहीं है अगर मैं bold करूँगा तो यह bold text जाएगा ठीक है अभी मैंने speed को low रखा था अब मैं high करके send करके देखता हूँ तो यह थोड़ा था text fast चलेगा compared to पहले जो भी जागया था तो अभी आप देख पा रहे हैं कि text जो हमारा थोड़ा fast चला है अभी मैं अगर इसको connection type को S से Z में करता हूँ तो यह text उल्टा पूल्टा दिखेगा तो अभी आप देख पा रहे हैं कि Z connection में हो गया यह उल्टा पूल्टा दिख रहा है तो जो भी आप यहाँ पे toggle button पे click करेंगे वो उपर आपको दिखेगा जैसे उपर लिखा है connection type S top left, speed high और मैं send करता हूँ text ठीक है अभी जो है हमारा हो गया ठीक है इसमें एक और खासियत यह बात है कि जो भी आप text S या Z जो जिसमें भी select करते हैं आपका design भी S और Z दोनों में हो जाता है और design देखिए आप कितने प्यारे designs है जैसा कि आप SD card में चलाते हैं उश type के सारे HD designs इसमें डाले गया है आप इसे gate में यूज कर सकते हैं थोड़न के तरह यूज कर सकते हैं या जैसे भी आपको यूज करना है आप ये यूज कर सकते हैं तो होब तो दोस्तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तो अगर आप controller खडीदना चाहते हैं तो description में हमारे WhatsApp का link दिया है साथ में website का भी link दिया है या तो आप हमारे website से order कर सकते हैं या जो है आप direct हमें WhatsApp से order कर सकते हैं controller का price जो है 900 रुपे प्लस GST है लगबद 1000 something का पड़ेगा ठीक है और इसके बाद जो है आप जो है mobile app हमारे website से डाउनलोड कर सकते हैं और किसी भी size में ले सकते हैं अब टू 2000 LED और इसका नाम है pixel LED multi language HD controller जो लोग SD card वाला चाहते हैं वो SD card वाला भी खड़ी सकते हैं ठीक है और ये जो है without SD card है इसमें flash memory लगए होते हैं वहाँ पे जो है design जो भी है SD card में stored होता है यहाँ पे जो होता है controller के पीछे flash memory होता है उसमें जो है ये program stored होते हैं ठीक है तो इसे इसका advantage भी है कि आपको SD card खोने का डर नहीं है और ज़्यादा secure है ठीक है तो अभी जो आप design देख रहे हैं वो 1664 का है और आगे designs का video चलेगा तो आप design देखें और दोस्तों अगर आप इस channel पर पहली बार आ रहे हैं और आपको ये content आप को अच्छा लग रहा है तो आप हमारे content को like करें और अगर आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो हमारे channel को subscribe करें ताकि आपको pixel LED से latest video का notification मिलता रहें अगर आपका कोई सजाव सुलाव है इस controller को रे करके आप नीचे comment करें तो मैं उसको अपग्रेट करने का कोसिस करूंगा तो आगे आप वीडियो देखते रहें कि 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 क कर दोज़े हैं लगता हैं झाल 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 झाल